गुरुर् ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुदेवो महेश्वर गुरु साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। ओम गुम गुरुवे नमः। नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल PURITY OF LIFE में मैं नीलम शुक्ला आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आषाढ़ मास की पूर्णिमा तिथि को Guru Purnima के नाम से जाना जाता है, आषाढ़ी पूर्णिमा के नाम से जाना जाता है। इसके साथ ही Vyas Purnima, व्यास जयंती के नाम से भी जाना जाता है। शास्त्रों के अनुसार आषाढ़ मास की पूर्णिमा तिथि के दिन महर्षि वेद व्यास जी का जन्म हुआ था, जिन्होंने महाकाव्य महाभारत की रचना की थी, इसलिए इस दिन को Vyas Purnima कहा जाता है। और हाँ, आज के दिन अपने गुरु की पूजा आराधना की जाती है, इसलिए इस दिन को Guru Purnima कहा जाता है। और साधारण भाषा में गुरु की अगर बात की जाए तो गुरु कौन है? गुरु वह व्यक्ति है जो कि ज्ञान की गंगा बहाते हैं और हमें अंधकार से प्रकाश की ओर ले जाते हैं। पूरे भारत में Guru Purnima का व्रत बहुत श्रद्धा से मनाया जाता है। तो आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ कि आषाढ़ मास की पूर्णिमा तिथि कब है, तिथि कब प्रारंभ होगी, कब समाप्त होगी, जो भक्त पूर्णिमा तिथि का व्रत धारण करते हैं उन्हें व्रत कब धारण करना है और स्नान दान दीपदान की पूर्णिमा कब होगी, Guru Purnima का महत्व क्या है, पूजा विधि क्या है, आज के दिन हमें किन देवी देवताओं की पूजा आराधना करनी चाहिए, किन मंत्रों का जप करना चाहिए और किस प्रकार से अपने गुरु की पूजा करनी चाहिए, ये संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ। तो आज की वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, पूरा ज़रूर देखिए। अच्छी लगे वीडियो तो लाइक भी ज़रूर कीजिए और शेयर भी ज़रूर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो भी नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। दोस्तों, बात करें आषाढ़ मास की पूर्णिमा के महत्व के बारे में तो पौराणिक काल के महान व्यक्तित्व ब्रह्मसूत्र, महाभारत, श्रीमद् भागवत और 18 पुराण जैसे अद्भुत साहित्यों की रचना करने वाले महर्षि वेद व्यास जी का जन्म आषाढ़ मास की पूर्णिमा तिथि को हुआ था, इसलिए ये दिन बहुत महत्वपूर्ण है। आज के दिन अपने गुरु के साथ ही महर्षि वेद व्यास की भी पूजा आराधना करनी चाहिए। और अब जानते हैं कि Guru Purnima Kab Hai. देखिए, Guru Purnima की तिथि प्रारंभ हो जाएगी 2 जुलाई को रात्रि में आठ बजकर इक्कीस मिनट पर और समाप्त होगी 3 जुलाई को पाँच बजकर आठ मिनट पर शाम के समय। तो इसलिए सूर्योदयकालीन तिथि के अनुसार 3 जुलाई 2023 सोमवार के दिन आषाढ़ मास की पूर्णिमा मनाई जाएगी। अब जो भक्त व्रत धारण करते हैं पूर्णिमा का, उन्हें व्रत कब धारण करना है? देखिए, पूर्णिमा तिथि का व्रत 3 जुलाई को ही रखा जाएगा, क्योंकि इसी दिन सूर्योदयकालीन तिथि भी आपको प्राप्त हो रही है और शाम तक पूर्णिमा तिथि रहेगी, इसलिए पूर्णिमा का जो व्रत है वो 3 जुलाई को ही सोमवार के दिन रखा जाएगा। 3 जुलाई को ही सत्यनारायण व्रत की कथा भी आप कर सकते हैं। स्नान दान दीपदान की पूर्णिमा भी 3 जुलाई को ही होगी। और Guru Purnima यानी कि गुरु के निमित्त अगर आप व्रत धारण करते हैं या गुरु का पूजन करते हैं तो 3 जुलाई को ही ये सभी कार्य आपको करने हैं जो कि पूर्णिमा तिथि के दिन किए जाते हैं। तो मतलब आषाढ़ मास की पूर्णिमा Guru Purnima 3 जुलाई 2023 को है।
तो पूर्णिमा तिथि के दिन आपको सुबह जल्दी उठना है, नित्य कर्मों से निवृत्त हो जाइए, फिर स्नान कर लीजिए, साफ स्वच्छ वस्त्र धारण कर लीजिए। और हाँ, पूर्णिमा तिथि के दिन गंगा नदी में स्नान करने का बहुत महत्व होता है। तो अगर संभव हो तो गंगा नदी में स्नान कर सकते हैं, किसी पवित्र नदी में स्नान कर सकते हैं। लेकिन अगर ऐसा संभव ना हो तो अपने घर में भी गंगा जल मिश्रित जल से आप स्नान कर सकते हैं। स्नान करने के बाद सबसे पहले भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करना चाहिए, फिर घर के मंदिर में आकर विधि विधान से सभी देवी देवताओं की पूजा करनी चाहिए। और पूर्णिमा तिथि माँ लक्ष्मी को समर्पित होती है, इसलिए श्री लक्ष्मी और नारायण की संयुक्त रूप से पूजा आराधना करनी चाहिए। आज के दिन लक्ष्मी नारायण की पूजा करने से किसी भी प्रकार की आपकी मनोकामना हो पूर्ण होती है। तो घर के मंदिर में श्री लक्ष्मी नारायण की विधि विधान से पूजा कीजिए, मंत्र जप कीजिए। भगवान श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी के मंत्र जैसे कि विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ आप कर सकते हैं, श्री सूक्त या कनक धारा का पाठ आप कर सकते हैं। सुबह या शाम किसी भी समय आप पाठ कर सकते हैं, लेकिन आज के दिन लक्ष्मी नारायण की पूजा आवश्यक है। आप चाहें तो सुबह कीजिए, चाहे शाम को कीजिए या फिर दोनों समय कीजिए। इसके अलावा आज सत्यनारायण की कथा करने का बहुत अधिक महत्व माना गया है। तो अगर संभव हो तो किसी ब्राह्मण को घर बुलाकर और फिर कथा करवा सकते हैं आप। लेकिन अगर ऐसा नहीं हो पाता है, मतलब किसी ब्राह्मण को घर बुलाना संभव न हो, तो अपने घर में स्वयं भी आप कथा का पाठ कर सकते हैं। मतलब परिवार के सभी सदस्य मिलकर श्री लक्ष्मी नारायण की, श्री सत्यनारायण की विधि विधान से पूजा कीजिए, व्रत की कथा का पाठ कीजिए। और हाँ, भगवान श्री सत्यनारायण की पूजा करते समय पंचामृत का भोग बनाना चाहिए, मतलब दूध, दही, घी, शहद, शक्कर पांचों चीज़ें मिलाकर पंचामृत बनाइए। तुलसी पत्ता डालकर श्री लक्ष्मी नारायण को, श्री सत्यनारायण को अर्पित कीजिए। और आटे का चूरमा या फिर सूजी का चूरमा बना सकते हैं, खीर बना सकते हैं आप, चाहे तो सफ़ेद मिठाई अर्पित कर सकते हैं। फलों का भोग भगवान को अवश्य लगाना चाहिए, जो भी ऋतुफल आपके पास उपलब्ध हो, विशेष कर केले का भोग। तो ये सभी चीज़ें एकत्रित करके श्री लक्ष्मी नारायण की, श्री सत्यनारायण की घर में भी विधि विधान से पूजा करके कथा का पाठ कर सकते हैं। और हाँ, जब आप सत्यनारायण की कथा करते हैं तो कथा करते समय ब्राह्मण के निमित्त भोजन की कच्ची सामग्री निकालकर रख दीजिए जहाँ पर आप कथा का पाठ कर रहे हैं। और जब आपकी पूजा पूर्ण हो जाती है तो इसमें प्रसाद इत्यादि रखकर, मतलब जो भी आपने सीधा निकाला है, आटा, दाल, सब्जियां इत्यादि जो भी आपने निकाला है, इस सभी के साथ दक्षिणा और प्रसाद रखकर आप किसी ब्राह्मण को या किसी मंदिर के पुजारी को दान कीजिए। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं, मतलब अगर आप किसी को दान दिए बिना स्वयं से कथा का पाठ करते हैं, तो आपकी की गई पूजा का और कथा का आपको कोई फल नहीं मिलता है, दोष लगता है। तो इसलिए ब्राह्मण के निमित्त दान निकाल कर ही आपको कथा का पाठ करना चाहिए। और भगवान सत्यनारायण की कथा आप सुबह भी कर सकते हैं, चाहे तो शाम को भी कर सकते हैं, जो भी समय आपके अनुकूल हो कर सकते हैं। और हाँ, जो भक्त पूर्णिमा तिथि का व्रत धारण करते हैं, सुबह की पूजा करते समय आप अपने व्रत का संकल्प ले लीजिए, क्योंकि बिना व्रत का संकल्प लिए आपकी की गई पूजा का आपको संपूर्ण फल नहीं मिलता, इसलिए संकल्प आवश्यक है। संकल्प लेने के बाद ही आपको पूजा प्रारंभ करनी चाहिए। और व्रत करते हैं तो आप दिन में फलाहार कर सकते हैं, कोई सा भी फल खा सकते हैं, जूस पी सकते हैं, फलों का रस पी सकते हैं, दूध ले सकते हैं।
चाय, जल इत्यादि मतलब जलाहार और फलाहार के द्वारा पूर्णिमा तिथि का व्रत धारण कर सकते हैं। और शाम के समय फिर से विधि विधान से श्री लक्ष्मी नारायण की पूजा आराधना करके और जब चंद्रमा उदित होते हैं तो चंद्रमा को अर्घ्य देकर आप अपना व्रत खोल सकते हैं। पूर्णिमा तिथि का व्रत मीठा खाकर ही खोलना चाहिए, तो जो भी भोग आप भगवान को अर्पित करते हैं, खीर का या पंजीरी का, सबसे पहले आपको उसी प्रसाद को खाना चाहिए। उसके बाद आप उसी के साथ चाहें तो भोजन भी कर सकते हैं, लेकिन पूर्णिमा के व्रत में मीठा भोजन करना चाहिए। और चंद्रमा को अर्घ्य आपको कब देना है, मतलब चंद्रोदय समय क्या है, तीन जुलाई को शाम को सात बजकर इकतीस मिनट पर चंद्रोदय समय है। तो चंद्रमा के उदय होने के बाद आप एक पात्र में थोड़ा सा कच्चा दूध जल से भर दीजिए उस पात्र को, और इसी पात्र में थोड़ी सी शक्कर और सफ़ेद पुष्प डालकर भगवान चंद्रदेव को ओम चंद्रमसे नमः, ओम सोम सोमाय नमः इस मंत्र के द्वारा अर्घ्य दे सकते हैं। तो शाम को चंद्रमा को अर्घ्य सभी को देना है, आप व्रत करते हैं तो भी आपको देना है, जो भक्त व्रत नहीं करते हैं उन्हें भी चंद्रमा को अर्घ्य जरूर देना चाहिए। चंद्रमा को अर्घ्य देने से किसी भी प्रकार की आपकी मनोकामना हो पूर्ण होती है। सुख समृद्धि की, संतान की, विवाह की, मन चाहे जीवन साथी की, या फिर मानसिक सुख और शांति की कामना है तो मानसिक सुख की भी प्राप्ति चंद्रमा को अर्घ्य देने से हो जाती है। इसके साथ ही अगर आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा खराब है, चंद्रमा पीड़ित है, आप हमेशा तनाव में रहते हैं, मानसिक रूप से परेशान रहते हैं या आप डिप्रेशन के शिकार हैं, तो ऐसे में प्रत्येक पूर्णिमा तिथि पर चंद्रमा को कच्चे दूध से अर्घ्य दीजिए और थोड़ी देर तक चंद्रमा की रोशनी में बैठकर ओम सोम सोमाय नमः इस मंत्र का जप कीजिए। इससे आपको मानसिक शांति मिलेगी। और हाँ, पूर्णिमा तिथि के दिन घर के आसपास कोई भी शिवालय है तो वहां जाकर शिव मंदिर में दूध अर्पित करना चाहिए शिवलिंग के ऊपर। भगवान शिव और माता पार्वती की अगर आप विधि विधान से पूजा पूर्णिमा तिथि के दिन करते हैं तो इससे भी आपके चंद्रमा बहुत अच्छी स्थिति में आते हैं। कोई भी ग्रह दोष आपके जीवन में हो, सभी ग्रह दोषों से मुक्ति मिल जाती है। और किसी भी प्रकार की आपकी मनोकामना हो, पूर्णिमा तिथि के दिन अगर आप शिवलिंग की पूजा करते हैं तो पूर्ण होती है। और पूर्णिमा तिथि के दिन अपने घर के आसपास कहीं भी अगर मंदिर है तो वहाँ दीपदान अवश्य कीजिए। घर के आसपास कोई देव वृक्ष है, जैसे कि वट वृक्ष हो, पीपल का वृक्ष हो, आंवले का वृक्ष हो, केले का पौधा हो या फिर केले का वृक्ष हो या तुलसी का पौधा है तो तुलसी के पौधे के पास दीपदान अवश्य करना चाहिए। घर के मुख्य द्वार पर दीपदान अवश्य कीजिए। और हाँ, शाम के समय घर के मंदिर में दीपदान अत्यंत आवश्यक है। तो ये सभी नियम पालन आपको पूर्णिमा तिथि के दिन करना है। आप व्रत करते हैं तो भी आपको ये नियम पालन करना है और जो भक्त व्रत नहीं भी कर रहे हैं उनके लिए भी ये नियम शास्त्रों में अत्यंत आवश्यक बताए गए हैं। आज के दिन अपने गुरु की पूजा अवश्य करनी चाहिए और इसके साथ ही बड़े बुजुर्गों का और माता पिता का आशीर्वाद भी लेना चाहिए। तो Guru Purnima बहुत महत्वपूर्ण है। आप विधि विधान से अपने गुरु की पूजा कीजिए, सत्यनारायण भगवान की पूजा कीजिए, चंद्रदेव की पूजा कीजिए, निश्चित ही आपके जीवन की परेशानियां समाप्त होती हैं। तो ये है आज की वीडियो, उम्मीद करती हूँ आपके लिए उपयोगी होगी। इसके अलावा भी अगर आपका कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।